वाहिगर जी का खल साव वाहिगर जी की फते कि में पाई सैब जी दा कतल होया ते फिर सेंगा बदला कि में लेया श्रोमनी एकाली दाल दे परदान ते डिक्टेटर तर्म जुद मोर्चा संत हरचान सिंग लोंगो बाड़ बलों संत जर्नेल सिंग जी प्रती अजहियां साजिशा कडियां जारियां सन जेसनाल संत बाबा जर्नेल सिंग जी मोर्चा शड़ देन जादेना पापियां दियां स्कीमा कारी गर सिद ना होयां ता इनाने संत जर्नेल सिंग जी नूते उना दे ड्राइवर पाई गुर्मक सिंग सांता दे गानमेन पाईस फ्रेंदर सिंग सोड़ी आते सांतान दापती जापाइसवान सिंग इना चारा नू खतम करन दी स्कीम त्यार की थी इसे जोजना दे अलीक के जान पीछे मुख तोरते श्रोमनी अकाली दाल दे सकत्तर गुर्चन सिंग बगा सिंग माल्क सिंग पाटिया नू जिम्मे बारी सौंपी गई सी ते इना ने इस काम नू अंजाम देन दे लई पेशावर ब्यक्तियां दी चोण कीती जिना बिचों पहलना तो ही इना दे संपर्क बिच रहा सुरिंदर सिंग शिंदा जोके एक स्मगलर सी उसनू चुणिया पर उस समे जेल बिच बन सी जेल बिची उसनाल गालवत करके उसनी जमानत इना बलो करवाई गई आते उसनू गुर्रामदा स्राविच कमरा नंबर एक सो दो बिच पके तो उरते रहन दा प्रवंद की था इते गुर्चान सिंग्स कतर आध ने शिंदे नू 40,000 रुपई दिते आते बाकी राकम कम होन तो बाद देन लिकिया मुक्त ओरते सांथ पिंडरा बाले आते उस तो बाद बाकी तिनना बारे भी दसिया गिया कि इना नू खात्म करना है शिंदे ने थे रहन दिया ही एक औरत बलजीत कोर नू अपने नार रख लिया पता लगया है कि एक लाग तो गिरी एक औरत सी इना दोमा ने थे रहन दिया सांथा निया आते बाकी सिंगा निया रोज दियां सरगर्मियां बारे पता लाया कि किमें आसी सफल हो सकने हाँ कई दन पिश्या करन तो बाद एना ने 1984 दी विसाखी दा दिन चुने हाँ कि उस दिन सांगर भी बहुत आवा जाई होवेगी जेस दुरान सानू काम करना असान हो जावेगा सांत पिंडराबाले अपने सिंगा समेत शिरी हरमंदर सहीब तो मथा टेक के लागपक स्वेरे नो बजे गुर्राम दा सलंगर दी तीसरी मंजल विखे पहुंचे जिते रोजाना ही संगता नान बिचार बिटंदरा कर दे सन अते देन बिच कई की बार संगता नो संबोधत हो के गुर्मत बिचारा सनों दे सन ते अज बिसाखी दा देन होन कारन स्वेर तो ही संगता दी काफी पीड सी इसे दुरान सुरिंदर सिंशन दा अपनी साथन बलजीत कोर नाल इते पहुंचेया जिना बिख्या के पोडियां तो लेके चार चुफेरे संगता आते हथियारवन सिंग बहुत सुचेता नेनाल खड़े ने इसलिए इते कोज भी करना खत्रे परया होएगा इसलिए को सम्मा इते रहन तो बादे बापस परत गए गुरुराम दा स्राम बाले पास्यों बाहर निकलन बाले गेर तो बाहर सिंधी होटल है जिते सिंगा दी आम आबा जाई बनी रहन दी सी क्योंके किसे भी सिंग दा कोई रिष्टेदार आउंदा अक्सर इते ही ठैर दा सी लागबा ग्यारंक बजे पाई सुरेंदर सिंग सोडी नाल्दे सिंगा नो एक कह के बाहर आगया कि मैं अपनी पैर नो तो रहा माँ सोडी इसे ही गेर तो ए अपनी पैर नो थ्री बिलरते बठाउन लई रोक या शिंदे ने सोडी नो गेर तो बाहर खड़े बेख्या ता उसने त्रांत ही अपने दो साथिया नो जो के बेखर नो सजे तजे सेंगी लगदे सन पाई सोडी कोल पे जयाते किया के आओ सिंदी होटल विच बैठ के कोफी दा कप का पीन दे हाँ अपनी पैन नो तोर के सोडी इना सिंगा दिनार सिंदी होटल विच चले गया विसाखी दा दिन समझ के ओ इथे आ गया बाकी उस दे दिल विच कोई खत्रे परिया शक नहीं सी सोडी दे पहुंचन तो पहला ही बलजीत को रते शिंदा उते मुझूद सान जिना बारे सोडी अनजान सी पर गुर्चान सिंग सकतर हुरां दी समझाई होई स्की मताबक इना तिना सिंगां बिचों सुरिंदर सिंग सोडी स्वन सिंग जा गुर्मक सिंग कोई भी काबू आवे ता इना नु कतल करनु प्रंत इना दाही हतियार उतार के बलजीत को और संता को पेश हो जाबे के ए शिंदे अते बलजीत को और बलों पाई सुरिंदर सिंग सोडी नू गोल यां मार देतीयां गई जद सोडी फार्श उपर डिगया था इस दा नौ एमेम पिस्टल शिंदे ने ला ले आते इसनू इसे हालत भी शाड के उत्थों दोड गया अते अपनी स्रावाले कमरे भी चल फिर्शी मघवाई अते उसनू पूरा प्रोसा दिवाया कि शिंदा मेरा प्रोसे जोग अते बागवाद मी है जिते कहे उसनू शाद के आबो अते तेरी टैक्सी दा किराया भी मैं दे मागा इस तरह शिंदे नू पाटिये हुराने जाल्दी नालित्हों कर देता शिंदे टेक्सी बाले नो किया कि मैंनू अलगो कोठी पेंड शट किया उते शिंदे दा पुराना बावकार सरदार बक्षी सिंग रिंदा सी टेक्सी बाला उसनू बक्षी सिंग दे कारो उतार के बापस आ गया कुछ समय बाद जाद बक्षी सिंग शिंदे नो मिले आता उसने इसनों पुछिया के तु एनना कवराया हुया क्यों है पेलना तक इसने टाल मतॉल कीता पुराना बाकफ़कार होन कारण इसने बक्षी सिंग नु दस दिता के असी सोड़ी दा कतल कर देता है इन्दी गल सौनके बक्षी सिंग भी कवरा गया उसने किहा कि तू बहुत बड़ा गुना कीता है सोड़ी सांता दा प्रोस्य जोग अते तियर्वे कर साथी सी फिर उसने पुछिया कि तेरे बारे किसे नू पता है शिंदे ने किहा मेरे बारे पाटिये नू अते गुर्चान सिंग नू पता है ओ बहुती दोगली किसम देयते कटिया बंदेने ओ ए भी सोचन लगा के शिंदा ता संत पिंडरा बाड़ें दा दोशी है ही जेकर मेरे बारे पता लगा के सोधी दा कतल करन तो बाद शिंदे नू पना देन बाला बक्षी सिंग है ता में नू परवार समेत सिंगा ने सोध देना है ए सोचन सोचने उसने शिंदे नू कहा के चाल ते नू होर किसे सुरखे जगा ते शड़ के हमा उसनू नार लाके अपने डैरी फार्म ते गया जो के खालचियां तो ख़डूर सही नू जान दी सड़क ते पेंड पोर्शी राज पूता बिखे है इते बक्षी सिंग ने को जमीन करीदी होई सी इते पहुंच के शिंदा खोद भी इना कवराया होया सी के नशे बिच बेसुद होके कमरे बिच पैगया अते बक्षी सिंग ने मान बिच कई तरह दे उत्रा चड़ा आये अखीर उसने फैंसला कर लिया कि मैं इस बारे संत पिंडरा बाले आनू साब कुछ दस देमाए तां के काल नो मेरे सिर कतल दा दोश ना लगे इसलिए ओशिरी अमरसर साहिब सांता कोर चलिया गया ते उधर दूसरे पासे मिथी स्कीम अनुसार बलजीत कोर हाथ बीच रिवालवर लेके दोड़दी होई गुर्राम दस लंगर हाल दी दूसरी मंजलते पहुंची ता इते पाई अमरीक सिंग समेट को सिंगा ने इसनों रोक लेया अते उसनों पुछिया के तू इस हाल दे बिच किदर जा रही है ता उसने किहा के मैं तुरांत सांत पिंडरा बार्या नों मिड़ना है क्योंकि उन्हा देखा समझे जान दे सुरिंदर सिंग सोडी ने मेरी एज़त नों हाथ पाउंडा जतन कीता ता मैं उसनों गोलियां मार के मार देता है मैं सांता नों दसना है के तुसी रोजाना इते परचार कर दे हो के जेकर कोई ब्याक्ती किसे दी ती पैन दी एज़त नों हाथ पावी ता उसनों गड़ी चड़ा के मेरे कोड़ा बो मैं उसनों सांबागा यही मैं कहना चोंदिया कि हाँ कि मैं उसनों मार देता है ते हुन सांत जी में नू सांबन पाई अमरीक सिंग बहुत जर्बेकार सिंग सन ओ समझ गए कि परदे पिछे कहानी कुछ हो रहा है क्योंकि पाई सुरिंदर सिंग सोड़ी आजेहा ब्यक्ती नहीं कि किसे दी एज़ित नू हत पावे पाई अमरीक सिंग ने कुछ बीबिया नू सद्धे आते इस तो पुछ परताल करनी कहा ता बीबिया नी पुछ परताल दुरान बलजीत को और कुछ कबरा जरूर गई पर असलियत दसन तो पासा बटी रखिया जदो जते दे सिंगा ने उना बीबिया नाल मिलके कहा कि जेकर ए असलियत नहीं दस दी ता इसनों बिजली दे करंट लाके बिहोश कीता जावे ताके बिहोशीरी हालत बिच आपे ही साब कुछ दस देवेगी सिंगाबल दिता गया रावा बहुत कम आया इसने डर्दी ने साब कुछ सच सच दस दिता के गुर्चान सिंग सकतर बंगा सिंग अते पार्टिया दे कहन ते कतल कीता गया है उसने एवी दास दिता के सुरिंदर सिंग सोडी ने मेरी एज़त नूं हाथ नहीं पाया सगो ए चूट बोलन बास्ते भी मेनू उना ही ब्याक्तिया ने सला दिती सी सादी स्कीम ता सांता नूं मारन दी सी असी उठे गए भी पर सादी हिम्मत नहीं पाई के असी उना नू मार सकी ए दूसरा उनादा ड्राइवर ए ते उनादा पतीजा है उनादों भी असी मारना सी उसने ए भी मन्या के इस कतल बिच मेरा दूसरा साथी सुरिंदर सिंदा है जो इस कतल तो बाद इत्वों दोड़ गया है उसने दसिया के पिछले एक महिन तो aty गुरह नहीं अज़े लेटे गे सन्हागफी दे पाइसे कतल करनं तो बाद देने सन्हाध उपाइसे किन्गे Gan IsPad शूंद से नू पता है वजीत को और बलं की तजोनिया इना सबड़ा यह गें उस्टे सम्हणी Soul कर लिया उस तो रिवालवर लेलीया पनों आथे उसन्हें बिच सिंग निहंग सिंग ने जाके सोड़ी नू जख मी हालत बिच चुकिया ओ हाले जिऊंदा सी विसाखी दा देन होन कारण एक एम्बूलेंस एमर्जांसी ड्यूटी लाई खड़ी सी उस बिच पागे पाई सोड़ी नू हास्पितार लिजाया गया पर ओ रास्ते बिची दम त लोड़ गया ते शिहीदी पागे जदो उसनू बापस लेंदा उदो तक सोड़ी दे कतल दा रोड़ा सारे शेहर दे बिच पैचुकिया सी खास करके केंपलेक्स दे अंदर दा हर ब्यक्ति सोच रहा सी के सोड़ी दा कतल क्यों होया सांता कोल बलजीत कोर बलों दित्ती गे जानकारी भी पहुंच चुकी सी पार वो असल चाई नू सामजन बिच लगे हुए सान ते इन्ने जर नू आलगो कोठी वाला बक्षी सिंग भी इत्थे पहुंच गया उसने जथे दे जिम्मेवार सिंगा नू शिंदे बारे सब कुछ दस दिता आते किया कि मैं सांता नू मिलके एस साब कुछ उना नू भी दसना चाऊंदा हां सिंगा ने इसनू होसला दिता थे किया के ते नू सांता नाल मिलाओं दे हां सांता नू इस बारे दसिया गया अते लंगर दी साब तो उपर ली मंजल थे उसनू सांता नाल मिलाया गया दूजे पासे जते दे सिंगा जदो तक उते पहुंचे उस बेले बहुत हनेरा हो चुका सी पर सिंगा ने शिंदेन उते जाके दबोच लिया उस समय शिंदा इना डर्या होया सी कि उसने सिंगा दे बहुत तरले कीते कि मैं गुर्चान सिंग हुरा दी जुंडली दे कहन दे एक गुना कर बेठा हां। दूजे पासे इसली साथन बलजीत कोर ने इस कांड बारे जो कुछ दस्या सी ओ बक्षी सिंग अलगो कोठी बाले दे दसन मताबक सब गला नार मेल खंदा सी इसली शिंदे तो होर को पुछ परताल करन दी लोर ना समझी सोड़ी दे कतल कारन सिंगा बिच पारी गुसे दी ल खोल सके पर इना दे नाल दे एक सिंग ने अपनी शिरी साहिब दे नाल शिंदे नूँ पार ला देता इस दी गर्दन तरनालो बख कर देती इसनू कप्ड़े बिच बन के अमरसा जीटी रोड ते मानना वाले पिंड दे समने सोट देता गया उदर बक्षी सिंग ने बाप जीट कोर नूँ भी गड़ी चार देता सोटी दे दो में कातल चोब यां कंटेया तो पहला पहला सिंगा ने सोट देते ते होन समा सी शाजिशकारा नूँ गड़ी चारन दा ते होन साजिशकारा दे भी सा सोक रह सन के साधा हुन की बनेगा इसे ही रात सिंगा बिचों किस पंद्रा प्रेन नू कंप्लेक्स ते अंदर ला महोल बहुत नापूरन सी एक पासे सोडी दा कतल दूजे पासे कातला नू सजा तीजा गुर्रामदा स्रादे मुख गेते लिखिया होया बैंदर पर तक वार्निंग दे रहा सी के कहानी हले मुकी नहीं दोशी हले भी बाकी ने इना हलाता तो संत लोगोवाल खोद भी पैपी सी क्योंकि सोडी दे कतल दी कहानी जेस तरह सामने आ रहे सी इस तरह संत लोगोवाल दा इस कतल कान तो बेखवर होना भी शाक दे केरे भी सी क्योंकि सकतर गुर्चन सिंग बगा सिंग अते पाडिया इ इस दे खासमखास भ्यक्ती संद। इसलिए साथ लोगवाल ने कुछ जिम्मे बार भ्यक्तियानों संदां कोल पेजिया के किमे ना किमे इस विभाद नो अग्गे बदन तो रोकिया जा की। इना ब्यक्तियां बिच सरदार मेजर सिंग उबो के जनरल स्कतर श्रोमनी कमेटी सरदार पान सिंग स्कतर श्रोमनी कमेटी ते कुछ होर सिंग विशेश तोर ते सांता दे कोड़ा है अते इना दे नाली गुर्दियाल सिंग मुंगा श्रोमनी कमेटी दा सला कर पूरन सिंग जोश मेंबर श्रोमनी कमेटी महिंदर सिंग साब का ब्रिगेडियर ते अते कुछ हो और मेंबर श्रोमनी कमेटी नाल सान उसमें ये सारे जने सांता कोल गए जथे दे बहुत सारे सिंग भी उत्थे ही सान उसमे सांत पिंडरावाले अपड़े नाड हो रहियां बदीकियां तो बाद के मसला सिंगा दे कतला तक पहुं जान कारन फिकर मन भी संद ते बीर रस दे बिच भी संद ते सांता ने न आई होई आगवानू दसिया के मैं चोदा तरीक नू बिसाखी बाले दिन पूरा देन ही तरम जिद मोर्चे दी चरदी कलाली संगता नू प्रेरदा रहां ते बाद तो बाद अमरत आरी होके गुर्मत दे तार नी बनाउन ली परचार कीता उसे दिन अकाली दाल दे फ्रीद कोर दे जिला परदान जाते दर तोता संह अते नحाल संग बाला दी सरकल परदान मलकीज सिंग रणिये बाले मेरे कोल बेठे सन असी हाले कोज विचारा ही कर रहे सा के मेरे कोल सुनेहा आगया कि सुरिंदर सिंग सोडी नो मार देता गया है उस तो बार जिस तरह दे हलात बने हानो तो हाडे सम्ने ने कोसमा चुप बेठे रहन बाद मेजर सिंग उबोके ने कहा कि कल वाली कटना बहुत मंद पागी है हाले ओ बोलन ही लगे सन कि सांता ने पाटिये वाल इशारा करके कहा कि तू नहीं सी आउना इत्थे क्योंकि तू ता इस सारी शाजश भी सामल है तू की समझना है कि तेरे बारे कुछ भी पता नहीं ना ली जते रे सिंगा नू कहा कि लिया आओ पाईजेडा कातल बलजीत कोर दी टेप रकार्ड परी है ओ सुनाबो इना नू तांके इना समना नू ठंड पैजावे कि में साधे सेंग नू शाजश अदीन कतल कीता जा रहा है सांता ने बलजीत कोर दी और कार्ड कीती सारी गलबात इना नू सुनाई पर पाठीय नू पुछया के होन खड़ा होके दासे कि तू शिंदे नू इतनो कड़न विच मदन नहीं कीती कि तू उसनू अपने बलो टेक्सी लेके नहीं देती कि तू सरादे कमरे नंबर 102 सिंग ने कहा सी बाकी गलबात बारे में नू पूरा नहीं पता सी सांता ने कहा के तू चूट बोलता है कि तेरे सामने सोडी दा रिवाल वार शिंदे ने नहीं लाया बाकी तेरे वारे शिंदे ने खोद सब कुछ बक्षी सिंग अलगों कोठी नू दस देता सी ते ओ आके सानु साब कुछ दासे गया है इनना कुछ करन दे बावजूद तु साधे अखी कटा पौन बास ते इथे आया है बस मैं एही कहाँगा के तुहुने इसे बक्त साधी अखा तो दूर चले आजा मैं सिंगा नु भी बेंती करांगे इसनु के इथे कोजना अख्या जावे क्योंके एना ने अपने आगुआ दे हुक्मा अनुसार सिंगा दे कतल करने शुरू कर देते ने अते पांतरी पाग रोलन ने तियार हन अपा ए नहीं होन देना इस्तो बाद पाटिया इतो चलिया गिया फिर पांत सिंग बोलिया के सांत जी पामे बहुत बड़ा नुक्सान हो गया है पर आप ही इस्तिती नु संबाल सकते हो सांता ने साब आए होई सिंगा नु किहा के साद्धा किसूर दसो की है तुसी इलजाम भी लगाबो मंजी साहिब ते मेरा बोलना भी बंद करो गुरुनान की निवास विखे सिंगा नु मेरे गाल पौंडा जतन करो ते होन शेर बरगा साद्धा सिंग कतल करवा के मेरी सजी मां बढ़ देती है अपने परदान नु पचल लगो के होरकिने सिंग साद्धे कतल करने ने तु हादे मू तो कही गई शांती शांती यसी की चटनी है जेकर तु हादे देल बिच इस तरह दे कब्ट हन मैं तु हन एही अपील करदा है के तुसी अपने ही सिंगा दी कमेटी बना के इस कतल बारे सारी तफ्तीश कर लबो पर चाई सांत लोंगोवाल नु साधे समने दसो दूजा उना नु कह देवो के सकत्तर गुर्चान सिंग बगगा सिंग आद नु इतो तोर देन बाकी तुसी आप इचार लिओ कारणी ता तुसी अपनी मर्जी है ए मा पुर्खा ने बचन उस समय कहे ते होन तो अनु जानकारी दिन दे हा के पाटिय ता फिर सेंगा ने किस तरह सोदा लाया एक निहांग सिंग ने ओधर शाम तक गुर्णा सराँ दे नेड़े पाटिय दी उसे निहांग सिंग गुर् पाटिय तेरे समने सोदी जकमी हालत बिच पयास हिया ते उस आलत बिच शिंदे ने उसरा रिवाल वद उतारिया एक अल सुणदे यांग पाटिय ने किहा के निहांगा आपनी जवान बंद रख इनना सुणदे यां गुर्दयाल सिंग ने पाटिय नू उठे ही अपनी श नांता ने जते दे जिम्मेवार सिंगा नो अकठेया करके किहा ते सकती दे नाल किहा के साब सिंग संजम तो कम लबो इतनी अबेंतियां प्रवाण जी वाहिगुर जी का खलसा वाहिगुर जी की फते है